Welcome to TheExamToppers. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कोरोनावायरस का नाम कोरोना ही क्यों रखा गया है, इसके पीछे क्या कारण था और इसके पीछे की पूरी जानकारी। जैसा कि आज दुनिया में कोरोनावायरस के कारण लगभग 5,20,410 लोगों की मौत हो चुकी है और एक करोड़ आठ लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ दस लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं। नोवेल कोरोनावायरस का आधिकारिक नाम विश्व व्यापार संगठन अर्थात WHO ने COVID19 रखा है। इसमें सी ओ का मतलब होता है कोरोना, वी आई का मतलब होता है वायरस और डी का मतलब होता है डिसीज, अर्थात कोरोनावायरस डिसीज। और 19 वर्ष को 19 को यह दर्शाता है क्योंकि इसका पता पहली बार वर्ष 2019 में लगा था, इसलिए इसके आगे 19 लगा हुआ है। अब सवाल यह उठता है कि आखिर इन बीमारियों का नाम कौन रखता है, कैसे रखता है और क्यों रखता है। कोरोनावायरस या COVID19 कई वायरस विषाणु का एक समूह होता है जो स्तनधारियों और पक्षियों में फैलता है। अब तक इस वायरस से पूरे विश्व में कई हजार लोगों की जान जा चुकी हैं और कई करोड़ों में तादाद हैं जो इससे संक्रमित हुए हैं। अब सवाल यह उठता है कि आखिर इस वायरस का यह नाम किसने रखा और क्यों रखा था। दरअसल एक वायरस और उसके कारण फैलने वाला रोग अलग-अलग होता है। जैसे एच आई वी वह वायरस है जो एड्स रोग का कारण बनता है। इसी प्रकार खसरा एक रोग है, इसको फैलाने वाले वायरस का नाम होता है रूबेला। अब हम सबसे पहले चर्चा करेंगे, मेन मुद्दा है कि बीमारियों का नाम क्यों रखा जाता है। बीमारियों को एक विशेष नाम इसलिए दिया जाता है ताकि उसकी संक्रामकता या प्रसार, गंभीरता, रोकथाम और उपचार के लिए टीके के प्रयास सफल दिशा में किए जा सके। यदि रोग का नाम ही नहीं रखा जाएगा तो डॉक्टर को यह जानने में परेशानी होगी कि बीमारी क्या हो सकती है और इसके लिए कौन सा इलाज करना सही होगा या नहीं। इसलिए रोगों को आधिकारिक तौर पर WHO अर्थात विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण या ICD international classification of disease ICD में नामित किया जाता है। जैसा कि यह ट्वीट था WHO के द्वारा जिसने यह नाम दिया था कि हम इस बीमारी का नाम 2019 COVID19 रख रहे हैं। अब हम चर्चा करते हैं वायरस का नाम कौन रखता है। तो वायरस का नाम नैदानिक परीक्षणों, टीकों और दवाओं के विकास को सुविधाजनक बनाने के लिए उनके अनुवांशिक संरचनाओं के आधार पर रखा जाता है। वायरोलॉजिस्ट और अन्य वैज्ञानिक समुदाय इस कार्य को करते हैं। वायरस का नाम international committee on taxonomy of virus अर्थात ICTV के द्वारा रखा जाता है। अब हम बात करते हैं मेन मुद्दा जो था कि कोरोनावायरस का नाम कोरोना ही क्यों रखा गया है। दरअसल कोरोना शब्द का लैटिन भाषा में अर्थ होता है क्राउन या मुकुट। कोरोना शब्द का क्या अर्थ होता है? क्राउन या मुकुट। कोरोना प्लाज्मा की एक आभा को भी कहा जाता है जो सूर्य और अन्य सितारों के चारों ओर होता है।
सूर्य का कोरोना बाहरी अंतरिक्ष में लाखों किलोमीटर तक फैला होता है और इसे सबसे आसानी से पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान देखा जाता है, जो कि हाल ही में देखा गया था। लेकिन इसे कोरोनाग्राफ की मदद से भी साफ-साफ देखा जा सकता है। जब वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस को इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के जरिए देखा तो उन्हें यह वायरस क्राउन या सूर्य के करोन जैसा दिखाई दिया था। दरअसल यह वायरस गोल है और इसकी सतह पर सूर्य के करोन की तरह प्रोटॉन की स्टेंस यानी शाखाएं भी उगी हुई हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पूर्ण सूर्य ग्रहण का सूर्य जैसा दिखता है वो है, और इसी के आकृति के समान लगभग कोरोना वायरस जो देखा गया है और इसमें छोटे-छोटे से यहाँ पर ऐसे स्टेंस यानी कि शाखाएं उगी हुई दिखती हैं, जो हर दिशा में फैलती हुई महसूस होती हैं, ठीक वैसी ही जैसे कि सूर्य की आभा किरणें। इस कारण इसका नाम कोरोना रखा गया था। जैसा कि यहाँ पर WHO के द्वारा दो अलग-अलग डेटा दी गई हैं, तो 30 जनवरी को कोरोना वायरस और इसका जो आधिकारिक अर्थात ऑफिशियल नाम था वह 11 फरवरी को सामने आया था, जो कि COVID19 रखा गया था, जिसका अर्थ था CO का मतलब होता है कोरोना, VI का वायरस और D का मतलब होता है डिसीज, और 90 इसलिए जोड़ा गया है क्योंकि इसका पहली बार पता वर्ष 2019 में ही लगा था। तो उम्मीद है कि अब आप समझ गए होंगे कि कोरोना वायरस का नाम कैसे रखा गया है और COVID19 शब्द किन-किन शब्दों से मिलकर बना है और इसका क्या अर्थ है। तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।